कंचन एक noun है, आपका नाम एक noun है। यहाँ तक कि आप जिस कमरे में बैठे हुए हैं या फिर जहाँ भी हैं आप, आपके आसपास जो भी चीज़ें पड़ी हुई हैं वो सभी nouns हैं। Guys, nouns कितने इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप अपनी grammar मजबूत करना चाहते हैं तो noun की नॉलेज तो आपको होनी ही चाहिए। अगर मैं सिंपल वर्ड्स में बोलूँ तो बिना noun के आप कम्युनिकेट नहीं कर सकते। तो nouns बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज आपको दिख ही रहा है कि मैं आपको बताने वाली हूँ all types of noun, मतलब noun के सभी प्रकार। और कितने प्रकार के होते हैं noun वो मैं आपको दिखा देती हूँ यहाँ पर। टोटल आठ प्रकार के nouns होते हैं। अब आप कहेंगे, आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा, do I really need to know the different types of nouns? हाँ, आपको जानना चाहिए। अब मैं बताती हूँ क्यों। जैसे कि एक वर्ड है लव। अब ये लव कैसा noun है? लव को आप कहेंगे कि ये एब्स्ट्रैक्ट noun है क्योंकि हम इसे देख नहीं सकते, हम इसको छू नहीं सकते, केवल महसूस कर सकते हैं। समझ आया? लेकिन आपको पता है लव एक common noun भी है। और क्या आपको ये पता है कि लव एक uncountable noun है, मतलब आप इसे गिन नहीं सकते। तो एक बात बताइए कि एक ही वर्ड अलग-अलग तरीके के, मतलब कि अलग-अलग कैटेगरीज में जा रहा है। तो ये जो कंफ्यूजन होती है कि कोई एक वर्ड कौन सा noun है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। स्पेशली अगर एग्जाम्स में आ जाए तो आपको आना ही आना चाहिए। चलिए इस वर्ड को हटाते हैं, एक और वर्ड लेते हैं जो कि है नोटबुक, जो कि आप सभी के पास है। हो सकता है आप में से कुछ लोग अभी बैठे हुए हों नोटबुक लेके लिखने के लिए चीज़ों को। ज़रूर लिखना चाहिए, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप। जिन्होंने नहीं ले रखा है, अगर आपको ये चीज़ें नोट करनी है तो प्लीज़ नोट डाउन। तो Guys, नोटबुक कौन सा noun है? क्या ये भी common noun है? जी हाँ, ये भी common noun है। अब हम आ जाते हैं, क्या ये एब्स्ट्रैक्ट है? नहीं, ये कॉन्क्रीट है। आप नोटबुक को उठा सकते हैं, टच कर सकते हैं, राइट? तो ये कॉन्क्रीट है। अब एक और इसमें एक्स्ट्रा जुड़ता है, ये compound noun है। compound noun कैसे? इसमें नोट और बुक दो वर्ड को जोड़ दिया हमने, तो कंपाउंड भी है, प्लस ये काउंटेबल है, इसे आप गिन सकते हैं। आप कह सकते हैं I have five notebooks, but जो वर्ड इसके पहले था लव, उसमें आप नहीं कह सकते I have five loves. तो लव अनकाउंटेबल, नोटबुक काउंटेबल। अब एक ही वर्ड चार तरीके के कैटेगरीज में आ रहा है। इतना Important lesson आपको नहीं मिलने वाला फिर से, तो ये मौका है आपके लिए। पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को बिल्कुल क्लियर कर दूंगी मैं। आप इस वीडियो में एंड तक बने रहेंगे तो noun को लेके आगे से आपको रत्ती भर कंफ्यूजन नहीं होगी, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। Guys, my name is Kanchan, you are watching me on English Connection. Let's begin.
तो आप इस क्लास की इंपॉर्टेंस तो समझ गए। अब हम एक एक noun को डिटेल में समझेंगे, मतलब उस पर हम ढेरों एग्जाम्पल्स भी देखेंगे ताकि कोई भी कंफ्यूजन बाकी ना रहे। लेकिन उससे पहले noun है क्या ये समझते हैं। What is a noun? A noun is a person, place, thing और आइडिया। तो कोई व्यक्ति है वो भी noun है, कोई वस्तु है वो भी noun है, कोई जगह है वो भी noun है, कोई आइडिया है वो भी noun है। ठीक है, तो आइडिया जैसे मनी की बात करूं तो मनी भी तो noun है। अब मैं आगे आती हूँ, एक एक करके आपको समझाती हूँ। ठीक है, common noun सबसे पहले समझेंगे। Common noun, a common noun is a generic person, place और थिंग। जेनरिक कैसे? Some common nouns include man, woman, teacher, car and day. अब इसको समझते हैं। जितने भी आदमी हैं उन्हें हम एक नाम दे चुके हैं, वो है मैन। ठीक है, तो ये एक कॉमन नाम दिया गया है, मतलब कि किसी पर्टिकुलर व्यक्ति की बात नहीं कर रहे हैं हम, एक तरीके से ये बोल रहे हैं कि अगर उधर कोई आदमी खड़ा है तो वो एक मैन है, तो उसे हम common noun कहेंगे। मैं एक वुमन हूँ तो common noun है। वुमन क्या है? Common noun. मैं एक टीचर हूँ, टीचर अलग अलग सब्जेक्ट के होते हैं, लेकिन अभी हम क्या कर रहे हैं कि टीचर की बात कर रहे हैं, कोई भी टीचर, कोई भी औरत, कोई भी आदमी, तो ये common noun, एक कॉमन नाम दिया गया है, राइट right? सभी लड़कियों को एक कॉमन नाम दिया गया है गर्ल, सभी लड़कों को कॉमन नाम दिया गया है बॉय, ये सभी common nouns हैं। ठीक है, जितनी भी कार्स हैं, हम ब्रांड ब्रांड नेम की बात ही नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ कार बोल रहे हैं, कॉमन नाम है, कार है, बहुत सारी कार्स हैं। डे, डे कितने होते हैं? सेवन, लेकिन हम कह रहे हैं डे, तो अभी क्या है, ये कॉमन है, ठीक है, कॉमन नाम है। लेकिन अगर मैं संडे बोल दूँ, मंडे बोल दूँ, तो वो कॉमन नहीं रह जाएगा। अभी सिर्फ डे है तो कॉमन है, समझ रहे हैं आप? तो कॉमन नाम जो दिया गया है ना चीज़ों को, वो common noun है। The man is on the phone, man भी common noun है, फ़ोन भी common noun है। मैंने किसी पर्टिकुलर फ़ोन की बात नहीं की, कोई भी फ़ोन हो सकता है, फ़ोन। इट्स, वैसे इसका मतलब पता है आपको, इसका मतलब ये नहीं है कि वो फ़ोन पर है, इसका मतलब फ़ोन पर बात कर रहा है। It's hot in the house, house भी एक कॉमन नाम है। दैट मूवी वॉज स्कैरी, कोई भी मूवी हो सकती है, कॉमन नाम क्या दिया हमने फिल्म को? Movie. My dog likes to sleep on the rug, अभी क्या डॉग क्या है, कॉमन नाम है, सभी डॉग्स को हम डॉग बोलते हैं। Do you think the donkey enjoys eating grass, तो डोंकी, सभी डोंकीज को हम डोंकी बोलेंगे, और ग्रास, घास भी कई तरीके की होती है, लेकिन सबको हम घास बोलते हैं, तो grass. Chocolate ice cream isn't my favourite, ice cream बहुत सारे तरीके के होते हैं, लेकिन कॉमन नाम आइसक्रीम। अब इसमें हमने चॉकलेट आइसक्रीम बोल देंगे तो वो अलग हो जाएगा, वो मैं आगे आपको बताऊंगी। I want to buy that pink mat for the beach, तो मैट जो है ये common noun है, कॉमन नाम है, सभी मैट, सभी चटाइयाँ जो होती हैं उन्हें हम मैट बोलते हैं। ठीक है, बीच जो है ये भी कॉमन नाम है, किसी पर्टिकुलर बीच की बात नहीं कर रहे हैं, जेनरिक कोई भी।
I am sure ये क्लियर हो गया। अब हम आते हैं प्रॉपर noun पे। अब देखिए कॉमन और प्रॉपर को साथ में समझेंगे, कभी नहीं भूलेंगे। जो जेनरिक नाम दिया है इन जनरल वो कॉमन है, लेकिन प्रॉपर noun क्या है? A proper noun is the specific name given to a person, place और थिंग। जो जेनरिक टर्म था, जेनरिक नेम्स थे, वो कॉमन थे, लेकिन अगर स्पेसिफिक नेम दे दें तो प्रॉपर हो जाएगा। मैंने कहा अगर आप मुझे वुमन बोलें तो वो common noun है, लेकिन अगर आप मुझे कंचन बोलें तो वो प्रॉपर noun है। तो इस वुमन को एक, एक पर्टिकुलर नाम मिला है कंचन, ठीक है, तो स्पेसिफिक नेम हो गया, तो कंचन आपका प्रॉपर noun है। You should always capitalise a proper noun even if it's in the middle of a sentence. तो प्रॉपर noun आप कहीं भी लिख रहे हैं, चाहे वो सेंटेंस के बीच में हो, शुरू में हो या आखिर में हो, वो हमेशा कैपिटल लेटर से शुरू होगा। Some proper nouns include Honda, Maruti and Tata. अभी मैंने कहा common noun है कार, लेकिन अगर मैं होंडा, मारुति और टाटा की बात करूँ तो ये प्रॉपर nouns हो गए, क्योंकि अब हम पर्टिकुलरली किसी, किसी पर्टिकुलर ब्रांड की बात कर रहे हैं, उसके नाम की बात कर रहे हैं, जो स्पेसिफिक नेम दिया गया उसकी बात कर रहे हैं। So these are proper noun alternatives to the common noun examples of car. ये तीनों इनकी बात कर रहे हैं। अब एग्जाम्पल देख लें। Modi lives in India, man common, Modi proper. उसी तरीके से इंडिया है, इंडिया प्रॉपर noun है। अगर मैं कंट्री बोलती तो common noun हो जाता, देश तो बहुत है, बट इंडिया एक पर्टिकुलर देश है। अब Meera planted roses in the Surya garden, girl common, Meera proper. अब गार्डन तो बहुत सारे हैं, कॉमन है, लेकिन सूर्या गार्डन तो प्रॉपर noun हो गया। अब हम आगे, Harry Potter is my favourite movie. Movie आपका कॉमन है, लेकिन Harry Potter proper. Does it always rain in September? अगर मंथ होता तो कॉमन, लेकिन सितंबर बता दिया तो proper. Rohan goes to Starbucks every morning before work. Cafes बहुत सारे हैं, वो कॉमन है, लेकिन स्टारबक्स नाम दे दिया तो प्रॉपर। रोहन भी नाम है व्यक्ति का, proper noun. Rajendra Prasad was the first president of India. India तो मैंने आपको पहले ही बताया प्रॉपर है, और ये भी किसी का नाम है तो प्रॉपर noun. क्लियर हो गया कॉमन और प्रॉपर, बिल्कुल क्लियर हो गया I am sure. Guys अब यहाँ पर आपसे एक गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक करें। आपका लाइक जो है ना वो मुझे मोटिवेट करता है। साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके फ्रेंड के भी काम आएगी तो शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आप उसके साथ प्रैक्टिस कर सके तो उसकी भी english मजबूत होनी चाहिए। और साथ ही साथ जिन भी बच्चों को ज़रूरत है उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचनी चाहिए। ये फ्री सेवा है जो मैं करने की कोशिश कर रही हूँ, मैं सबको सिखाने की कोशिश कर रही हूँ, बस इसमें थोड़ा सा योगदान आपका चाहिए कि आप इसे शेयर कर दें उन तक, बस बस पहुँचा दें इस वीडियो को, ताकि वो भी सीखें और आगे बढ़ें और हमारा देश आगे बढ़े।
अब हम भी आगे बढ़ते हैं कॉन्क्रीट noun की तरफ। A concrete noun is something you can see, touch, taste, hear और स्मेल। मतलब जो हमारे ये फाइव सेंसेस हैं ना, जिनसे हम देख सकते हैं, आंखों से देखते हैं, कानों से सुनते हैं, नाक से सूंघते हैं, जीभ से कुछ हम टेस्ट लेते हैं, स्वाद लेते हैं, त्वचा से हम छू सकते हैं। अगर कोई वस्तु है या व्यक्ति है या कोई भी चीज़ है, अगर आप अपने इन फाइव सेंसेस का यूज़ करके उसे समझ सकते हैं तो वो आपका कॉन्क्रीट noun होगा। अ फिजिकल थिंग, हर एक व्यक्ति जो है ना वो कॉन्क्रीट noun कहलाएगा। Some concrete nouns include music. अब आप कहेंगे म्यूजिक? जी हाँ, म्यूजिक आप सुन सकते हैं ना। नॉइज़, शोर अगर हो रहा है, नॉइज़, वो भी कॉन्क्रीट noun है। ब्रेड आप खा सकते हैं, कॉन्क्रीट noun है। एंड अ बैकपैक जिसे आप छू सकते हैं। आपके लिए कुछ एग्जाम्पल्स हैं ये, यहाँ देखिए sentences. Neha Kakkar is a fantastic singer. Neha Kakkar छू सकते हैं ना आप, उन्हें देख सकते हैं आप। तो नेहा कक्कर जो है प्रॉपर noun भी है और कॉन्क्रीट noun भी है। सिंगर common noun भी है और कॉन्क्रीट noun भी है। What's your favourite book? Book को आप छू सकते हैं, पढ़ते हैं, so concrete noun. My mom just baked, mom concrete noun, just baked some delicious chocolate cookies. Cookies आप खा सकते हैं, concrete noun है। I always drink some milk before going to bed. Taste लेते हैं, छू सकते हैं, ठीक है, तो ये भी आपका concrete. She forgot to bring her tent to the camp, दोनों ही concrete. English is Eddie's favorite school subject, so Eddie ये भी concrete. Bengaluru is a beautiful city, तो बेंगलुरु जगह का नाम है, ये भी कॉन्क्रीट है और सिटी भी कॉन्क्रीट है, ठीक है, आप देख सकते हैं, छू सकते हैं। अब आगे हम एब्स्ट्रैक्ट noun में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि ये उसका ऑपोजिट है जो भी आपने सीखा, कॉन्क्रीट जिसे आप छू सकते हैं, देख सकते हैं। An abstract noun is something you can't see, can't, can't जिसे आप बोलते हैं, दोनों ही प्रोनाउंसिएशंस ठीक हैं। आप जिसे देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, टेस्ट नहीं कर सकते, सुन नहीं सकते, सूंघ नहीं सकते, वो सभी चीज़ें एब्स्ट्रैक्ट noun की कैटेगरी में आएंगे। जैसे लव, मैंने आपसे कहा लव एक फीलिंग है जिसे आप महसूस कर सकते हैं, तो जो चीज़ें आप महसूस कर सकते हैं वो एब्स्ट्रैक्ट noun में आएंगी, जिन्हें आप छू नहीं सकते, देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, ठीक है। देखिए abstract nouns are the opposite of concrete nouns, ये तो आप समझ गए। दे आर क्वालिटीज़, जैसे क्वालिटीज़ हैं, गुण हैं, ठीक है, ये आपके एब्स्ट्रैक्ट nouns में आएंगे। Concepts, feelings and emotions. Some abstract nouns include love, truth, जैसे सच है, छू सकते हैं क्या, देख सकते हैं क्या, नहीं, लेकिन आप इस कॉन्सेप्ट को समझ सकते हैं। मनी एक आइडिया है, एंड रिलीजन मतलब धर्म, ये सब एब्स्ट्रैक्ट noun के अंदर आएंगे। एग्जाम्पल्स देखते हैं। Eddie is full of joy today, joy खुशी, ठीक है। Women have a lot of patience, patience क्या है? धैर्य, ये भी आपका एब्स्ट्रैक्ट हो गया। Have confidence in yourself, दिखता है क्या कॉन्फिडेंस? नहीं, आप उसे समझ सकते हैं, महसूस कर सकते हैं चीज़ों को। Flying first class is a luxury, ठीक है। Do you get a thrill from riding a roller coaster? My dream is to go on a safari and see a lion. Guys, dream, dream आपका क्या है? एब्स्ट्रैक्ट noun है। Rumour has it that Rohan is quitting his job. Rumour मतलब अफवाह, ये भी abstract. She is in a lot of pain, दर्द जो है ये भी एब्स्ट्रैक्ट। क्लियर हो गया? अब हम आ गए कलेक्टिव noun में। बट आगे बढ़ने से पहले एक और रिक्वेस्ट Guys, अगर आपको टेंसेस को लेकर कोई भी इशू है ना, तो मैं आपसे बताती हूँ कि मैंने आपके लिए एक बहुत ही फैंटास्टिक वीडियो बनाई है। एक घंटे में सारे टेंसेस क्लियर हो जाते हैं, कहीं कोई डाउट बचता ही नहीं। वो ये वीडियो है और इसे देखने के लिए आप यहाँ आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। करोड़ों लोगों को फ़ायदा हुआ है, अब आपकी बारी, अगर नहीं देखा तो ज़रूर देखिएगा और देखा है तो रिवाइज कर लीजिए। तो कलेक्टिव noun में आ गए हम। A collective noun refers to a group of multiple things. देखिए, हमेशा सबसे पहले नाम पर फोकस करेंगे। कलेक्टिव मतलब कलेक्शन की बात हो रही है, तो क्या है? To it refers to a group of multiple things, मतलब ढेर सारी चीज़ों का कलेक्शन है, उसे हम कलेक्टिव noun बोलेंगे। Some collective nouns include crowd, batch, herd and flock. जैसे हम कहते हैं गायों का झुंड, हम बोलते हैं लोगों का गिरोह, तो हमारे पास भी तो अलग-अलग वर्ड्स हैं, झुंड, गिरोह, ठीक है। वैसे ही इनके पास भी अलग-अलग वर्ड्स हैं इन चीज़ों को बताने के लिए। लोगों की भीड़ जमा हो जाए क्राउड, आपके परिवार के सदस्य हैं तो फैमिली, ऐसे ही अलग-अलग नाम दिए हमने ना, तो वैसे ही आपको अलग-अलग वर्ड्स मिलेंगे। देखिए, I live with my family, तो फैमिली आपका कलेक्टिव noun है। और स्कूल ऑफ फिश, आप सोच रहे हैं अपना स्कूल, नहीं नहीं, जब ये फिश जो होते हैं ना, ढेर सारे फिश हैं, अगर फिश एक्चुअली प्लूरल भी फिश होता है, तो अगर ढेर सारे फिश हैं और वो साथ में तैर रहे हैं तो उन्हें स्कूल ऑफ फिश कहा जाता है। Just swam by. Class, open your books, class में टीचर आके आपको क्लास बोलती है, ठीक है, तो collective noun. Are you joining the group for the basketball game, तो ग्रुप बोल रहे हैं हम इसे। I just added a few new stamps to my collection, ढेर सारी चीज़ों को कलेक्ट कर रखा है, कलेक्शन कहलाएगा। The cat just gave birth to a litter of kittens. Dogs के बच्चे, कैट्स के बच्चे जो इकट्ठे पैदा होते हैं उन्हें हम लिटर ऑफ फिर वो बोलते हैं, ठीक है, litter of puppies, litter of kittens. अगला एग्जाम्पल है try not to get stung by that swarm of bees. मधुमक्खियां एक साथ झुंड में चलती हैं, उन्हें हम स्वॉर्म बोलते हैं। Who is the best singer in the church choir, तो ये हम बोलते हैं जो एक साथ गाते हैं। The team did a great job, alright, तो टीम आपकी भी टीम होगी ऑफ कोर्स अगर आप किसी ऑफिस में काम करते हैं तो। तो अब हम आगे बढ़ते हैं अपने कंपाउंड noun की तरफ। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। आगे बढ़ने से पहले एक और रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आपको ऐसी वीडियोस और चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में दिल मांगे मोर लिख सकते हैं, या फिर आपकी क्या डिमांड है वो बताइए। आप लिखिए कमेंट सेक्शन में कि मैम इस चीज़ पर वीडियो बनाइए, जैसे कि वर्ब्स पर वीडियो बनाइए, एडजेक्टिव्स पर वीडियो बनाइए। बाय द वे एक ऑलरेडी सीरीज़ है, आप उसे देख सकते हैं। बट अगर आप चाहते हैं कि मैं नई वीडियोज़ बनाऊँ तो मैं ज़रूर बनाऊँगी, बस आपके लिखने की देर है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइएगा। Guys, अगर मैं इस noun की बात करूं तो ये आपको चुटकियों में याद हो जाएगा। देखिए, compound nouns are formed from two और मोर वर्ड्स, मतलब दो वर्ड्स को जोड़ के या दो से ज़्यादा वर्ड्स को जोड़ के जो noun बना है, जो वर्ड बना है, उसे हम कंपाउंड noun बोलते हैं। Some compound nouns include sea food. देखिए, सी और फूड मिला के सी फूड बना, बॉय और फ्रेंड मिला के बॉयफ्रेंड, टूथ और पेस्ट मिला के टूथपेस्ट, एंड एयर और लाइन मिला के एयरलाइन। तो दो दो वर्ड्स यहाँ पर मिले हुए हैं। ऑल राइट, मैं तीन वाले भी आके आपको एग्जाम्पल में दिखाती हूँ। I love watching the sunrise on the beach. तो सन और राइज, सूर्योदय जिसे बोलते हैं। Have you ever seen sunset? सूर्यास्त, sunset. I think you need new eye glasses, eye glasses. She sells sea shells by the sea shore. अब यहाँ पर दो दो compound nouns हैं। Is that scarecrow scary? यहाँ स्केयर क्रो मिला के स्केयर क्रो बना है। वैसे ये क्या होता है पता है आपको? जो खेत वगैरह में पक्षियों को डराने के लिए एक कुछ डंडा सा लगा के ऊपर मटका रख देते हैं, है ना, उसे हम स्केयर क्रो बोलते हैं। I take bread and butter for breakfast. तो यहाँ ब्रेक फास्ट दोनों को जोड़ के breakfast. My sister in law is waiting for me. यहाँ देखिए तीन वर्ड्स हैं, सिस्टर इन लॉ, इसे भी मिलाया, ये भी आपका कंपाउंड noun है। तो Guys कैसे समझेंगे इस चीज़ को भी मैं आगे बताती हूँ आपको। Where is the swimming pool? देखिए यहाँ पर स्विमिंग और पूल दो अलग अलग है, तो जुड़े भी नहीं है, फिर भी ये कंपाउंड noun है। Did you bring your notebook to class today? The spy's plan was foolproof. अब आगे बढ़ते हैं, कैसे समझे कंपाउंड noun, क्योंकि अलग भी हैं तो भी आप बोल रहे हो। तो देखिए क्लोज्ड compound nouns पहला, एक्चुअली तीन तरीके के होते हैं compound nouns. क्लोज्ड में हो गए जिसमें कोई स्पेस नहीं, कोई हाइफन नहीं, कुछ भी नहीं, जो अभी आपने एग्जाम्पल्स में देखे। दूसरा है हाइफनेटेड compound nouns जिसमें हाइफन्स लगे हैं, बट वो बन तो गए एक ही वर्ड ना। तो father in law, brother in law, बहुत सारे ऐसे इन लॉ करके वर्ड्स हैं वो। एक्स और रे को जोड़ा है हाइफन से, ये भी एक कंपाउंड noun है। एंड मेरी गो राउंड, ये भी एक कंपाउंड noun है, तो हाइफनेटेड compound nouns. फिर है ओपन compound nouns, जैसे पीनट बटर। अब यहाँ पे स्पेस है बट पीनट बटर हम एक साथ यूज़ करते हैं, तो ये ओपन कंपाउंड noun है। ट्रैश कैन हम साथ में यूज़ करते हैं, स्विमिंग पूल हम साथ में यूज़ करते हैं, तो ये सभी आपके कंपाउंड nouns हो गए।
आगे बढ़ जाते हैं countable noun की तरफ, फिर अनकाउंटेबल। उससे भी पहले मैं आपसे एक गुजारिश और करूंगी कि Guys, अगर आप स्टेप बाय स्टेप लर्निंग करना चाहते हैं, मतलब स्टेप बाय स्टेप जल्दी से जल्दी english बोलना सीखना है, तो मेरे कोर्सेज अवेलेबल हैं English Connection ऐप पर। आप प्ले स्टोर से ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं और सीख सकते हैं जल्दी से जल्दी। तो countable noun में आते हैं। Countable nouns can be counted and can have a singular और प्लूरल फॉर्म। मतलब सिंपल है, जैसा कि नाम बता रहा है कि आप countable nouns को काउंट कर सकते हैं, मतलब गिन सकते हैं, और जिन्हें गिन सकते हैं उनके प्लूरल फॉर्म्स भी होते हैं, मतलब सिंगुलर एक वचन भी हो सकता है, वो बहुवचन भी हो सकता है। Some countable nouns include apples, key and child. Key को हम कीज कर देंगे, चाइल्ड अगर एक नहीं एक से ज़्यादा है तो चिल्ड्रन हो जाएंगे। एग्जाम्पल देखते हैं। Rohan and Meera have 4 children. Rohan और मीरा के 4 बच्चे हैं, तो गिन सकते हैं हम। आई हैव 5 कॉइन्स, हम सिक्कों को गिन सकते हैं। This cup cake is very sweet, cup cake को हम गिन सकते हैं। There were lots of people, हम पीपल मतलब लोगों को गिन सकते हैं। We have many books at home, books को गिन सकते हैं। I don't have a car, car को हम गिन सकते हैं। ये तो सिंपल है। दिक्कत आती है, आगे भी बताऊंगी आपको। Where is the last puzzle piece, pieces को हम गिन सकते हैं। Make sure to eat a banana, हम बनाना गिन सकते हैं। This resort only has 3 rooms, हम रिजॉर्ट भी गिन सकते हैं, हम रूम्स भी गिन सकते हैं फेसिंग द ओशन। क्लियर? अब आते हैं अनकाउंटेबल पे। अनकाउंटेबल नाम बता रहा है कि आप इन्हें गिन नहीं सकते। Uncountable nouns can't be counted and typically don't have a plural form. जिन्हें आप गिन नहीं सकते उनके प्लूरल फॉर्म भी नहीं हो सकते। ठीक है, जैसे मैंने कहा था कि लव है तो आप लव्स नहीं बोल सकते, राइट? एज अ वर्ब बोल सकते हैं बट एज अ noun आप उसे काउंट नहीं कर सकते। Most abstract nouns are also uncountable nouns. तो लव एब्स्ट्रैक्ट है, अनकाउंटेबल है। ठीक है, एब्स्ट्रैक्ट जिन्हें आप, मैंने अभी बताया था आपको, जिन्हें आप टच नहीं कर सकते, देख नहीं सकते, वो ज़्यादातर ऐसे nouns अनकाउंटेबल होते हैं। Some uncountable nouns include coffee, sugar, advice and water. पानी को आप गिन सकते हैं क्या? नहीं गिन सकते। यहाँ आते हैं, tea is a popular drink. Tea को आप गिन नहीं सकते, टी अनकाउंटेबल है। लेकिन अगर उसे हम ग्लासेस में या कप्स में डाल दें तो हम उन कप्स और ग्लासेस को गिन सकते हैं। तो इसीलिए लोग जाके रेस्टोरेंट्स में क्या बोलते हैं या कहीं भी अगर ऑर्डर करते हैं 2 टीज प्लीज़, तो वहाँ पे वो कप्स या फिर ग्लासेस को काउंट करके बोलते हैं, तो वहाँ चल जाता है। Try to be on your best behaviour. Behaviour मतलब व्यवहार, अनकाउंटेबल है, नहीं गिन सकते आप इसे। Don't ask for advice from a stupid. तो यहाँ पे ये एडवाइस जो है ये अनकाउंटेबल है, सलाह। हम हिंदी में 2 सलाह 3 सलाह बोलते हैं बट english में अनकाउंटेबल है, तो 2-3 बोलने के लिए हम 2 पीसेज ऑफ या 3 पीसेज ऑफ एडवाइस बोल सकते हैं। The field is full of grass, grass uncountable, हम ग्रासेस नहीं बोलेंगे। The air is hot today, हवा गिन सकते हैं क्या आप? नहीं।
I hope you didn't get too wet in the rain. बारिश गिन सकते हैं क्या? नहीं गिन सकते। Nature is full of trees and wild animals, प्रकृति, इसे भी हम नहीं गिन सकते। Money can't buy you happiness, happiness आप गिन नहीं सकते, आप मनी भी गिन नहीं सकते। ये क्या चक्कर है, मनी तो हम गिनते हैं। Guys मनी एक आइडिया है, आप मनी को गिन नहीं सकते, आप कॉइन्स को और नोट्स को गिन सकते हैं, मतलब नंबर्स को काउंट कर सकते हैं, बट मनी को गिना नहीं जा सकता, इसलिए इसे अनकाउंटेबल की कैटेगरी में रखा गया है। I hope आपको क्लास बहुत पसंद आई हो। I am sure आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए हों। अगर फिर भी कोई डाउट बचा रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, बट I am sure कोई डाउट बचेगा नहीं, क्योंकि मैंने बहुत ही क्लियरली हर एक चीज़ को बताया है। Guys बस इस video को शेयर कर दीजिएगा और आप प्रैक्टिस ज़रूर से करते रहिएगा, क्योंकि आपकी प्रैक्टिस ही है जो आपको आगे ले जा सकती है। मेरा काम है कि मैं आपको राह दिखाऊं, मैं आपको बता सकूं कि आपको कैसे करना है और क्या-क्या चीज़ें सीखनी है, लेकिन प्रैक्टिस आपके हाथ में है। मेक श्योर हर दिन प्रैक्टिस कीजिए अपनी english को इम्प्रूव करने के लिए। मिलती हूँ आपसे अगले लेसन में Guys. जय हिंद।